हेलो मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल G G classes में। मित्रों, इस वीडियो में अपन बात करेंगे राजस्थान की bstc परीक्षा के एग्जाम सेंटर पर आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, वह क्या क्या सावधानियां रखनी है। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वह स्टार्ट करने से पहले आप सभी से निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक कर दीजिए वह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीडियो में अपन चर्चा करेंगे परीक्षा केंद्र पर क्या क्या लेकर जाना है, नहीं तो आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ले लेते हैं आईडी। आपको एक आईडी लेकर जाना है। आईडी में आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, दसवीं की मार्कशीट हो सकती है, वह वोटर आईडी कार्ड हो सकती है। यानी कि इन चारों में से आपके पास में एक भी डॉक्यूमेंट्स है तो वह लेकर जाना है, लेकिन वह दसवीं की मार्कशीट से संबंधित होना चाहिए। यानी दसवीं की मार्कशीट में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसी प्रकार की date of birth Aadhaar card में, ड्राइविंग लाइसेंस, दसवीं की मार्कशीट और वोटर आईडी कार्ड में होनी चाहिए। बात करते हैं यदि एक ऐसी स्थिति भी होती है जिसमें क्या होता है, आधार का आधार कार्ड में त्रुटि होती है। जैसे कि मान लेते हैं किसी का आधार कार्ड है, जो पुराना आधार कार्ड आया उसमें लिखा हुआ है दो हज़ार तीन, ओनली दो हज़ार तीन है, न तो डेट है न मंथ है, ओनली दो हज़ार तीन। तो वह आधार कार्ड आपका मान्य, उसमें किसी प्रकार की डेट नहीं है तो वह मान्य होगा। लेकिन किसी किसी आधार कार्ड में क्या लिखा हुआ है, पाँच अगस्त दो हज़ार तीन, और आपकी जो दसवीं की मार्कशीट है उसमें है दस या एक एक दो हज़ार तीन, यानी कि इसमें डिफरेंस है। आधार कार्ड की डेट ऑफ बर्थ वह दसवीं की मार्कशीट की डेट ऑफ बर्थ में आपके यदि अंतर आता है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, Aadhaar card, original Aadhaar card लेके जाना है, प्लस में उसके साथ जो दसवीं की मार्कशीट है उसकी फोटोकॉपी लेकर जाना है। यानी कि ओरिजिनल आधार कार्ड प्लस दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी, ये दो काम करना है यदि आपकी ऐसी त्रुटि हो तो। यदि मान लेते हैं किसी किसी के क्या है आधार कार्ड ही नहीं है या आधार कार्ड गुम गया लेकिन उसमें मोबाइल नंबर भी नहीं जुड़े हुए, जिससे वह आधार कार्ड भी नहीं निकलवा सकते या साइट नहीं चल रही, कुछ भी प्रॉब्लम हो, उस स्थिति में क्या उनके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है, वोटर आईडी कार्ड भी नहीं है, तो वह क्या करे, तो वह ये कर सकते हैं दसवीं की मार्कशीट ले जा सकते हैं। दसवीं की मार्कशीट, ओरिजिनल मार्कशीट ले जाना होगा। उस स्थिति में आपको दसवीं की ओरिजिनल मार्कशीट प्लस में आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले जा सकते हैं। फर्स्ट देख लिया आईडी, सेकंड चलते हैं अपन दूसरी बात करते हैं। ये सावधानियां रखना बहुत ही जरूरी है। मास्क, मास्क की बात करें तो आपको मास्क कपड़े का बना हुआ लेकर जाना है, या जो पाँच रुपये दो तीन रुपये के वो मास्क मिलते हैं तो वह भी ले जा सकते हैं। लेकिन आपको जो मेंटल यानी धातु लगी होती है वह मास्क नहीं ले जा सकते। जैसे कोई मास्क में क्या होता है, कोई लोहे की वस्तु लगी हुई है तो वह मास्क मान्य नहीं होगा। थर्ड बात करते हैं पेन के बारे में जान लेते हैं। पेन के कौन से कलर का लेकर जाना है, तो देखिए मित्रों, आपको पेन ब्लैक कलर का लेकर जाना है, लेकिन आप साथ में एक ब्लू कलर का पेन भी ले जा सकते हैं। लेकिन ये आपको परीक्षा के द्वारा जो जारी किया गया पेन है वह ब्लैक कलर का है, लेकिन आप दो पेन लेकर जाना है, एक तो ब्लैक और प्लस में ब्लू पेन, दो पेन लेकर जाना है, या दो ब्लैक पेन भी ले जा सकते हैं। जिससे कि मान लेते हैं किसी भाई ने या बहन ने पेन नहीं लाया हो तो आप उसकी मदद कर सकते हैं, और आपका पेन यदि एक पेन नहीं चलता है तो दूसरे पेन से आप अपना काम भी कर सकते हैं। दो पेन की बात हो गई। अब नेक्स्ट बात करते हैं अपन admit card. तो आपको admit card साथ में लेकर जाना है। admit card आज ही निकलवा लीजिएगा, नहीं तो साइट नहीं चलेगी और आपका admit card नहीं निकलेगा, क्योंकि अब ज़्यादा दिन शेष नहीं बचे हुए हैं। इसलिए आपसे निवेदन है आज या कल आप admit card निकलवा लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं परीक्षा केंद्र पर आपको क्या करना है। परीक्षा केंद्र पर जब भी जाए तो आप दो घंटे पूर्व जाना है। परीक्षा केंद्र पर आपको दो घंटे पूर्व जाना है। आप सोच रहे होंगे कि दो घंटे पहले जाकर क्या करेंगे, तो आपको बता दें कि दो घंटे पहले इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आप किसी भी साधन में जाएंगे, मोटरसाइकिल पर जाएंगे या बस या किसी भी ट्रेन या किसी भी साधन के द्वारा आप जाएंगे, लेकिन कोई भरोसा नहीं है कि आपकी मोटरसाइकिल हो या बस हो, वह उसका टाइम तो फिक्स है, लेकिन उस दिन का टाइम फिक्स नहीं है कि उसके पंचर भी हो सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है जिससे आपको दिक्कत हो जाएगी। इसलिए आपको ध्यान रखना है, आपको दो घंटे पूर्व का टारगेट रखकर चलना है। यदि आपको प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको, यदि आपका एग्जाम सेंटर नज़दीक है तो कोई परेशानी नहीं है, यदि एक दो किलोमीटर की बात है तो आप एक घंटे पूर्व भी जा सकते हैं। लेकिन आपका एग्जाम सेंटर मान लेते हैं तीस से चालीस किलोमीटर दूर है, तो उस स्थिति में यदि आपको बस के द्वारा या मोटरसाइकिल के द्वारा जाना है तो उस उस स्थिति में आपको क्या करना है, दो घंटे पूर्व का टारगेट लेकर कि दो घंटे पूर्व अपन वहां पर पहुंच जाएंगे, ऐसा टारगेट लेकर चलना होगा। तभी आपके मान लेते हैं पंचर भी हो जाता है तो पंचर निकलवा सकते हैं, या कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है तो निकलवा कर आप उस स्थिति से निकल सकते हैं। इस प्रकार आपको ध्यान रखना है।